साखी नंबर 13 हस्त खेलत तेरे देहरे आया पुस्तक विच्चों गुर्णानक सहब नार सबंदत साखीयां चंगियां अते मंदियां सबंदत हन साखीयां दी परकपड़ चोड़ करना ता संब नहीं है मैं कोश कीती है के पाठका नू सोचन ले मजबूर करा तांके ओ पिछलग जन लाई लगना बन जान ठीक अते गल्त दी पचान कर सकन गुरू बाबा जी दी अनजान पुने विच जो तहीन खोद सिख कर रहे ने उस तों बचया जा सके लिखारियां अते कथा कारा नू समय सिर खरियां खरियां हर सिख सनौन दे समरत बन सके गल्त अते ठीक दी पचान कर सके अगली एक साकी गुर्बानी शब्दनू सनमोख रखके परचारकां वल्लों साकी कारां वल्लों कड़ी गई है गुर्बानी शब्दनू सारे अनू उपदेश कीता है साकी कार ने गुर्बानी शब्दन शब्दन दे शब्दन दे शब्दन है तानक रूप रहा करतार मैं पत की पंद ना करनी की कार हों बिगड़े रूप रहा बिक्राल तेरा एक नाम तारे संसार मैं एहा आस एहो आदार रहाओ मुख निंदा आखा दिन रात पारकार योही नीच सनात काम क्रोध तन वसें चंडाल तानक रूप रहां करतार भाही सुर्त मलुक की वेश हों ठगवाडा ठगी देश खरा सेयाना बोता पार तानक रूप रहां करतार मैं कीता न जाता हराम खोर हों क्या मुदेशां दुस्ट चोर नानक नीच कहे बीचार तानक रूप रहां करतार इते खास्ते आंदता जावे गुरु जी ने शब्द अपने आपनों सम्बोधन कीता है पर एस सारे समाज नों समझा उनदा एक टांगा है इदा मतले नहीं के गुरु साब आप ये हुजे बनगे जिमे के अगे ब्यान कीता गया क्योंके मैं इदे सर्फ शब्द रखांगा तो अडे समने के साखी कारा ने किमे किमे गुरु साब दा अपमान कीता है हे संसारदे लोको तो अडे अंदर लोब रूपी कुता है आसा त्रिशना रूपी दो कुतिया हन सेवेरे तो शाम तक एतो अनू कुराहे पाई रख दिया हन तो अडे हाथ वेच चूट रूपी शुरा है कम योरा नू लुटके खा रहे हो तो अड़ा सवा के रनत मने जांदे संसी लोकां बीच शामल हो गया है तो अड़े तो चंगी सिख्या दा पी कोई असर नहीं पैणा ना तो अड़े कारो बार इमानदारी बड़े हन यो तुसी बहुत करूप हो गए हो तो अड़ी शकल प्यानक रूप तार्न कर गई है नरेंकार दा नाम नेक जीवन ही केवल संसार नू तार सकदा है मैं नानक एहो आसकीती है ते मेरी जिन्दगी दा अदार तेरा नाम ही है तुसी दिन रात बिना वजया दूजियां दी निंदा कर दे हो, चोरियां ठगियां करनू सदा उतावल रहन दे हो, काम वाशना विच गर्क हो चुके हो, कुरो तो अड़े ते हावी हो गया है, तुसी मनुखी जम्मे विच निरेच चंडाल बन गये हो, यो तो अड़ा विह तुसी ता मनों वड़े ठग बन चुके हो, सारे देश नू लुटके खा रहे हो, बहुत स्याने एक बौँदे हो, पापा दा बहुत सारा पार आपने सरते चुकी फिर दे हो, इसे लए बहुत नीच एनसान बन चुके हो तुसी, तुसी लोका ने कोई चंगा कम नहीं कीता निरोल हराम खोरियां कर दे हो, अजेहे टुकड बोच लोक नरेंकार दे दरवार विच किमे मूँ बखाउनगे, समाज विच उना नू इज़त किमे मिलेगी, छोटी मतवाला, नानक, निमरता सैत, तो अडे सनमुख ए विचार रख रहा है, इसनू समझो, अते नीच बिर साच्यनू बड़ी बेवाकी नर गुर्णानक साहिब ने ब्यान कीता है, पर साखी कारणे गुर्णानक नू ही ड्रोणे रूप बढ़ा पेश करके लोकां दे सनमुख रखिया है, अखे एक दिन गुर्णानक जीने फटे पुराने कपडे पाए, हाथ विच सोटा पड़ि पर पाई लेना जी बापस ना मुड़े, गुर्णानक संगने जंगल विच चले गए, अगे एक मुर्दा पे आ सी, गुर्णानक ने पाई लेना जीनू मुर्दा खान वास्ते आखिया, लेना जीने पुछिया, जी सिरवल्लों खाना शुरू करां के पैरावल्लों, जिद गुर्णानक ने लेना जी नू गाल नाल लाया ते गुर्गदी दी जिम्मेवारी सौंपन दा फैसला कर लेया शब्द सी लोकानू मत देन वास्ते उपदेश रूप ना समिझ साकी कारा ने गुर्णानक साहव दाही हुलिया बगाड के रख देता जो लोकान दियां कमजोरि गुरू जी ने ब्यान कीती हैं सन उननु गुरु सեյ नाल जोर के रख देता काम करोध रूपी कोतियां दी थामें असली कोते कोतियं गुरु दे नाल तोर देते इना हासो भीनियां गलानू सिक्खां दा इतिहासक खजानना दस्या जा रहा है। हासा आउंदा है साखी कारां दी अकल ते रोना आउंदा है उना कथा वाचकां अते लिखारियां दी अकल ते जो इना साखीयां नू साच मनी बैठे ने तो अड़ा की विचार है तुसी के में इना साखीयां नू लोगे जरा अपने दमाक नल जरूर कदी दो हत करन्दा यतन करना आखोसत नाम